जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपना ही YouTube channel jobs for you में। दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ RRB railway ALP online form fill up के बारे में। आप एएलपी का ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरेंगे इसकी पूरी जानकारी मैं आगे इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके देने वाला हूँ। आप अपने घर बैठे अपने फ़ोन से अपना फॉर्म फिल कर पाएंगे। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि किसी वैकेंसी के बारे में सबसे पहले अपडेट मैं इसी चैनल पर लाता रहता हूँ। फॉर्म अप्लाई करने के लिए सिंपली फ्रेंड्स आपको सबसे पहले आ जाना होगा अपने गूगल पे। गूगल पर आकर आपको सर्च कर लेना होगा ऑल Jobs For You. जैसे लिखकर सर्च करेंगे आपके सामने फर्स्ट लिंक आ जाएगा ऑल Jobs For You, तो इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इसका ऑफिशियल पेज ओपन होकर आ जाएगा और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा RRB railway ALP online form 2024 और नीचे यहाँ पे व्हाट्स न्यू में भी देखने को मिल जाएगा। मैं इस पेज का डायरेक्ट लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आप इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद पूरी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा वैकेंसी के बारे में। यहाँ से आप एक बार चेक कर लीजिएगा कितने पोस्ट के लिए भर्ती है, कब से कब अप्लाई हुआ। जैसे अप्लाई डेट बीस एक दो हज़ार चौबीस आज ही से अप्लाई स्टार्ट हुआ है। यहाँ पे वैकेंसी देखने को मिल जाएगा कैटेगरी वाइज सभी जानकारी आप यहाँ पे चेक कर पाएंगे। फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको आना होगा नीचे। नीचे आने के बाद इंपॉर्टेंट लिंक एरिया में इंग्लिश का नोटिफिकेशन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे देखने को मिल जाएगा हिंदी का नोटिफिकेशन। उसके बाद अप्लाई ऑनलाइन के आगे अप्लाई लिंक पर आपको सिंपली क्लिक कर देना होगा। तो सिंपली फ्रेंड्स आप इस पेज पे आ जाएंगे। अगर आप फ़ोन में अप्लाई कर रहे होंगे तो कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको अप्लाई पर क्लिक कर देना होगा। जैसे अप्लाई पर क्लिक करेंगे यहाँ पे दो ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप फ़ोन में ओपन कर रहे होंगे तो यहाँ पे क्रिएट अकाउंट और यहाँ पे already already have an account आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप अपना अगर पहली बार अप्लाई कर रहे हैं कर रहे हैं तो आपको सिंपली क्रिएट एन अकाउंट पर आपको क्लिक करना होगा। आप फर्स्ट लिंक पर आप क्लिक करेंगे अगर आप पहली बार आए हैं तो। अगर आप पहले से रजिस्ट्रेशन कर लिए हैं तो आप सिंपली नीचे वाले पर क्लिक करेंगे, नीचे वाले लिंक पे। तो मैं फर्स्ट वाले लिंक पर पहले क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इंस्ट्रक्शन यहाँ पर दे रखा है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में देखने को मिल जाएगा। हिंदी में पढ़ने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। इसको पढ़ लीजिएगा। वैकेंसी के बारे में सभी जानकारी यहाँ पर दे रखा है और यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड के बारे में यहाँ पर दे रखा है, कैसे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होगा सभी जानकारी तीस से पचास के बी के बीच में आपका यहाँ पे होना चाहिए। फोटोग्राफ और, और भी जानकारी यहाँ पे दे रखा है, आप इसको एक बार सही से चेक कर लीजिएगा। यहाँ से आपकी सभी जानकारी देखने को मिल जाएगा और इस बॉक्स को चेक करना होगा नीचे आने के बाद, और चेक करने के बाद आपको सिंपली प्रोसीड पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे आप इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद पूरी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा।
और इस फॉर्म को आपको फिल करना होगा, मैं आपको बता देता हूँ। तो फर्स्ट में आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे बताया जा रहा है कि आप हाल ही में आरआरबी या आरआरसी द्वारा प्रतिबंधित हैं। यस या नो करेंगे, यस होंगे तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, नो आपको करना होगा। उसके बाद आपने एल ए एस आई के सर्जरी या सर्जिकल प्रोसेस किया है किसी कारणवश तो आप यहाँ पे यस करेंगे वरना आप नो करेंगे। अगर आप P W D physical handicap मतलब विकलांग है तो आप यस करेंगे, अगर नहीं है तो आप सिंपली नो करेंगे। उसके बाद जैसे नो करेंगे आपके सामने यहाँ पर नेशनलिटी का ऑप्शन आ जाएगा, तो इस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद इंडिया या आप जहाँ से भी हो क्लिक करेंगे। यहाँ पर सिंपली मैं इंडिया सेलेक्ट करता हूँ सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद आपको अपना फुल नेम यहाँ फिल करना होगा, जैसे आपका नाम जो भी हो टाइटल सहित यहाँ फिल करना होगा। फिर से आपको यहाँ पे वही सेम नाम फिल करना होगा। और आपने नाम चेंज करा है तो आप यस करेंगे, वरना आपको सिंपली इसको नो ही कर लेना होगा अगर फ़ोन में कर रहे होंगे तो। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ यहाँ से आप टाइप भी कर सकते हैं, दिन मंथ ईयर, और नहीं तो आप यहाँ से इस कैलेंडर से आप सेलेक्ट भी कर सकते हैं। कैलेंडर पर क्लिक करेंगे ये जो आ जाएगा और यहाँ से आप अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट भी कर पाएंगे, जैसे आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। यहाँ से आप अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा री डेट ऑफ बर्थ, तो आपको यहाँ पे फिर से अपना डेट ऑफ बर्थ फिल करना होगा। उसके बाद आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना होगा, री जेंडर आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद आप फादर्स नेम यहाँ फिल करना होगा, फिर से फादर्स नेम यहाँ फिल करना होगा, मदर्स नेम फिर से आपको यहाँ पे मदर्स नेम फिल करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आधार आपको वेरीफाई कर लेना होगा। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आपको इस पर क्लिक करना होगा, I do not have have Aadhaar card, आपको इस पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद आपको अपना email ID email ID fill करना होगा। उसके बाद इस बॉक्स पर क्लिक करना होगा, ओटीपी यहाँ पे आपको फिल कर लेना होगा। फिर से आप अपना मोबाइल नंबर फिल करेंगे, इस बॉक्स को इस पर क्लिक करेंगे ओटीपी मोबाइल ओटीपी पर। उसके बाद ओटीपी यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद खुद से आप एक पासवर्ड क्रिएट करेंगे। पासवर्ड जैसे आप अपना नाम यहाँ पर लिखेंगे, उसके बाद अपना नाम full M first letter capital रहेगा। उसके बाद एट द रेट एक दो तीन ऐसे करके आप पासवर्ड क्रिएट करेंगे। आप अपना नाम का फर्स्ट लेटर बड़ा करेंगे, उसके बाद अपना नाम लिखेंगे, एट द रेट डालेंगे एक दो तीन ऐसे करके आप पासवर्ड क्रिएट करेंगे। और सेम पासवर्ड यहाँ फिल करना होगा, ये कैप्चा यहाँ फिल करके लॉगिन here पर आपको क्लिक, या आप सिंपली यहाँ पे आपको नहीं करने क्लिक करना होगा। सबसे पहले आपको क्रिएट एन अकाउंट पे आपको क्लिक करना होगा। तो फ्रेंड्स सारा डिटेल्स मैंने यहाँ पे फिल कर लिया है, मैंने अपना ईमेल आईडी यहाँ फिल कर लिया। आप सिंपली यहाँ पे जनरेट ईमेल ओटीपी पर मैं क्लिक करूँगा। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने यहाँ पे OTP has send has been send आपको यहाँ पे मैसेज देखने को मिल जाएगा और आपके मेल पे ओटीपी सेंड कर दिया गया। आप अपना मेल चेक कीजिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने मेल का ओटीपी सेंड कर लिया, मैंने अपना मोबाइल नंबर फिल कर लिया। सिंपली यहाँ पे इस पर इस बॉक्स पे क्लिक करूँगा, उसको तो ओटीपी यहाँ पे मैं फिल कर लूँगा मोबाइल का भी। तो यहाँ पे मेरे मोबाइल पे भी ओटीपी सेंड कर दिया गया, जैसे आपको देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे ओटीपी आ गया मेरे मोबाइल का और मैं यहाँ पे फिल कर लेता हूँ।
तो फ्रेंड जैसे मैंने आपको बताया तो सभी डिटेल्स मैंने फिल कर रखा है और यहाँ पे मैंने अपना पासवर्ड भी फिल कर लिया जैसे मैंने आपको बताया। उसके बाद यहाँ पे क्रिएट एन अकाउंट पर मैं क्लिक कर लूँगा। उसके बाद जैसे ही फ्रेंड्स आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा, यहाँ पे आपको सक्सेसफुली का मैसेज आ जाएगा और आपके ईमेल आईडी पर आईडी और ईमेल आईडी और जो भी डिटेल्स आपको सेंड कर दिया जाएगा आपके ईमेल आईडी और मोबाइल पे। यहाँ पे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी की मदद से, पासवर्ड की मदद से यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और जो पासवर्ड मैंने रजिस्ट्रेशन में डाला था वो पासवर्ड फिल कर लिया है और यहाँ पे लॉगिन पे मैं क्लिक करूँगा। फ्रेंड जैसे आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, रजिस्ट्रेशन कर, सबमिट करने के बाद आपका प्रीव्यू फॉर्म ओपन होकर आएगा, सबमिट करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। उसके बाद ये लॉगिन का ऑप्शन आएगा और सिंपली आपको लॉगिन करना होगा। जैसे आप लॉगिन करेंगे कुछ ऐसा आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दे रखा है, बाकी जानकारी आप यहाँ पे देख पाएंगे। नीचे आने के बाद एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा ऑनलाइन एप्लीकेशन। बाकी मैं पहली बार ओपन किया हूँ तो मुझे भी कुछ दिक्कत हो रहा है। यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन, यहाँ भी ऑनलाइन एप्लीकेशन का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया और इसको मैं बैक करता हूँ और इस ऑनलाइन एप्लीकेशन पर मैंने क्लिक किया और यहाँ पे सेम जगह आया हुआ है। बाकी सभी जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा वैकेंसी के बारे में और यहाँ पे 20 से उन-, उन्नीस दो दो हज़ार चौबीस तक अप्लाई कर पाएंगे। बाकी यहाँ से आपको क्या सेलेक्ट करना पड़ेगा, सेलेक्ट करना पड़ेगा कुछ, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। और यहाँ पे ये कुछ सर्वर की दिक्कत होने लगा अभी ही। चलिए मैं इसको एक बार रिफ्रेश करता हूँ। रिफ्रेश करने के बाद ये पेज ओपन हुआ, कुछ मुझे एरर का मैसेज यहाँ पे शो कर रहा है। चलिए मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और हाँ, कहाँ से मुझे अप्लाई करना होगा, मैं पटना यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ। बाकी लोको पायलट यहाँ पे आ, मैंने इस बॉक्स को चेक किया, ये ऑप्शन मेरे सामने आया अभी। उसके बाद इस बॉक्स को, नीचे वाले बॉक्स को आपको एग्री वाले के बॉक्स को चेक करके आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको टाइमर भी चलने लगा। इससे पहले आपको अपना फॉर्म फिल कर लेना होगा। बाकी डिटेल्स आप यहाँ पे आपको फिल, यहाँ पे कई सारे स्टेप आपको देखने को मिल जाएगा। पर्सनल डिटेल्स, उसके बाद अदर डिटेल्स, एजुकेशन, उसके बाद अपलोड, उसके बाद यहाँ पे पोस्ट आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। बाकी इसको और मैं इसे स्क्रॉल करता हूँ, यहाँ कुछ नहीं है। चलिए मैं आगे आपको दिखाता हूँ। जैसे आगे बढ़ेंगे यहाँ पे आपका नेशनल जो भी डिटेल्स आपने फिल करा था सब आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, आप यहाँ से चेक कर पाएंगे। उसके जस्ट नीचे आपको यहाँ पे मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा और उसके बाद यहाँ पे अपना रीजन सेलेक्ट करना पड़ेगा, रीजनल आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा, रिलीजन। उसके बाद आपको यहाँ पे आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करना पड़ेगा, जो भी आपका लैंग्वेज हो और किस लैंग्वेज में आप अपना एग्ज़ाम देना चाहते हैं यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे इंग्लिश कर लेता हूँ क्योंकि इंग्लिश मेरा हिंदी रहेगा फ्रेंड्स, मैं हिंदी में एग्ज़ाम दूंगा। और बाकी यहाँ पे आप जो भी लैंग्वेज एग्ज़ाम के लिए सेलेक्ट करना चाहते हैं यहाँ पे कर सकते हैं। रिलीजन यहाँ से आप सेलेक्ट कर पाएंगे।
नीचे आपको यहाँ पे दो पहचान चिन्ह फिल करना होगा, जैसे कट का निशान, जो तिल का निशान हो आपके शरीर पर वो फिल करेंगे। मैं यहाँ पे एक फिल कर लेता हूँ, बाकी ऐसे ही आपको फिल कर लेना होगा। उसके बाद कट का हो तो यहाँ पे कट का भी आप निशान यहाँ पे फिल करेंगे। बाकी कम्युनिटी आपको यहाँ सेलेक्ट करना पड़ेगा, कौन से कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, S C, S T, O B C. तो यहाँ पे जो भी सेलेक्ट करेंगे आप इसको चेक करेंगे। बाकी अगर आप जनरल से यहाँ पे you are select करेंगे तो यहाँ पे कुछ नहीं फिल करना होगा। अगर आप ओ बी सी सेलेक्ट करते हैं तो आपको भी यहाँ पे नॉन क्रीमीलेयर, क्रीमीलेयर आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर क्रीमीलेयर सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स भी देना पड़ेगा। बाकी मैं एस सी एस टी से सेलेक्ट कर लेता हूँ ताकि एप्लीकेशन फ़ी कम लगेगा और मैं आपको बताने के लिए इस फॉर्म को फिल कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर आपको फिल कर लेना होगा, जो भी आपका सर्टिफिकेट नंबर है। उसके बाद किसके द्वारा आपका सर्टिफिकेट इशू किया गया था, यहाँ पे इशू किसके द्वारा इशू किया गया था, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, कोई आप सेलेक्ट कर ले कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे इशू स्टेट, कौन से स्टेट से इशू हुआ था। उसके बाद यहाँ पे इशू डेट आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, कौन से डेट को इशू हुआ था। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा ट्रेवलिंग पास के लिए, तो आपको यहाँ पर ट्रेवलिंग पास चाहिए तो आप यस करेंगे। तो आप अगर ओबीसी हैं तो आप इसको यस ज़रूर करिएगा, वरना आपको ट्रेवलिंग पास फ्री में नहीं मिलेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे वो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना पड़ेगा। अपलोड पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे चूज का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे चूज करेंगे। तो यहाँ पे कास्ट मैंने अपलोड कर लिया। सिंपली सेव पर मैं क्लिक करूँगा। सेव पर आपको भी क्लिक करना होगा, आपका जो ये सर्टिफिकेट है अपलोड हो जाएगा। बाकी आपको अपना एड्रेस फिल करना होगा, कौन से स्टेट से हैं। उसके बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट यहाँ से सेलेक्ट कर लेना होगा, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है। उसके बाद ये आपका प्रेजेंट एड्रेस है। उसके बाद अपना जैसे पोस्ट लिखते हैं, विलेज पोस्ट जैसे भी आप लिखते हैं वो लिख सकते हैं। उसके बाद आपको अपना विलेज यहाँ पे आपको फिल कर लेना होगा, जो भी हो। उसके बाद आप अपना यहाँ पे पिन कोड फिल करेंगे। उसके बाद परमानेंट एड्रेस, दोनों एड्रेस सेम है तो आप इस बॉक्स को चेक करेंगे तो इस बॉक्स में सेम एड्रेस फिल हो जाएगा। सभी डिटेल्स फिल करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर लेना होगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक छोड़ दिया था, नियरेस्ट नियरेस्ट रेलवे स्टेशन, नज़दीक रेलवे स्टेशन मेरा कौन है, मैं यहाँ पे फिल कर लेता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद ये जो आपका पर्सनल डिटेल्स है यहाँ पे फिल हो गया और सेव हो गया। बाकी आप नेक्स्ट डिटेल नेक्स्ट स्टेप में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा एक सर्विसमैन डिटेल्स। अगर एक सर्विसमैन है तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। यस करने के बाद आपको डिटेल्स यहाँ पे फिल करना पड़ेगा, मैं नहीं हूँ तो नो करूँगा। बाकी अगर आप ईबीसी से बिलोंग करते हैं तो आप यस करेंगे। और, और यस करने के बाद यहाँ पे आपको डिटेल्स सब फिल करना होगा। बाकी मैं नहीं करता हूँ तो मैं सिंपली नो कर लूँगा।
उसके बाद यहाँ पे आपको आ, अगर आप रेलवे के एम्प्लॉय हैं तो यस करेंगे, वरना नो करेंगे। यस करने के बाद आपको यहाँ पे डिटेल्स फिल करना पड़ेगा, मैं नो कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे अगर आप करंट डिपार्टमेंट अगर आप यस करेंगे यहाँ पे तो ये डिटेल्स फिल करना पड़ेगा, मैं नो किया हूँ। ये करंट डिपार्टमेंट नेम ये नहीं समझ में आ रहा है फ्रेंड्स, ये ऊपर तो मैंने सब यहाँ पे नो नो कर रखा है। मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे नोट एप्लीकेबल करता हूँ। अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है आपके पास है तो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। मैं नॉट एप्लीकेबल पर क्लिक करता हूँ। नीचे अब मेरे पास अप्रेंटिस नहीं है तो मैं सिंपली नो करूँगा। अगर आपके पास है तो आप यस करेंगे, अप्रेंटिस का डिटेल्स यहाँ पे फिल करेंगे। बाकी आपको जो आप पेमेंट रिफंड होगा, रिफंड फ़ी, वो डिटेल्स आपको यहाँ पे अपना फिल करना पड़ेगा। सबसे पहले आप अपना account number, holder name, account holder name आपके जिस जिसके नाम से अकाउंट है, उसके बाद account number, confirm account number, I F S C code, बाकी डिटेल्स यहाँ पे फेच कर लेगा। उसके बाद नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना होगा। तो फ्रेंड्स सभी डिटेल्स मैंने यहाँ पे फिल कर लिया। सिंपली यहाँ पे मैं सेव पर पहले क्लिक करूँगा, आपको भी पहले सेव पर क्लिक करना। जैसे सेव पर क्लिक करेंगे आपका डिटेल्स सेव हो जाएगा। अब आपको नीचे जाकर नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही आप क्वालिफिकेशन वाले डिटेल्स पर आ जाएंगे। पर्सनल डिटेल्स सारा डिटेल्स फिल हो गया। क्वालिफिकेशन डिटेल्स है तो आप इसको फिल करना पड़ेगा आपको। सबसे पहले आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना पड़ेगा। मैट्रिक का यहाँ पे दे रखा है, मैं इसको एक बार चेक करता हूँ। मैट्रिक का दे रखा है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। बाकी बोर्ड आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। पासिंग ईयर आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। आपने मैट्रिक का पास किया था, यहाँ से मैं सीधे ईयर सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको रोल नंबर यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, जो भी आपका रोल नंबर हो। उसके बाद सिंपली आपको ऐड पर क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे ऐड का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे क्लिक करेंगे कुछ देर प्रोसेस लेगा, ये जो आपका डिटेल्स है सिंपली ऐड हो जाएगा और आपको सिंपली ये डिटेल्स ऐड हो गया। उसके बाद आपको सेलेक्ट पर क्लिक करना पड़ेगा, यहाँ से सेलेक्ट करना पड़ेगा। मैट्रिक आपका ऐड हो गया। उसके बाद आपके पास क्या है, तीन इयर्स डिप्लोमा है, डिग्री इंजीनियरिंग है, N C N S C है, या फ्रेंड्स यहाँ पे I T I है, तो जो भी I T I I T I select करेंगे। अगर आपके पास थ्री इयर्स डिप्लोमा है तो डिप्लोमा सेलेक्ट करेंगे, डिप्लोमा के डिटेल्स यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पे स्टेट डिस्ट्रिक्ट कहाँ से किए हैं, पासिंग कब किए हैं, वही सेम डिटेल्स आपको फिल करना पड़ेगा। डिग्री है तो यहीं से करना पड़ेगा। एन सी है तो यहाँ पे आप फिल करेंगे। अगर आपके पास I T I तो I T I select करेंगे। ट्रेड कौन से ट्रेड से आपका I T I है, मैं इलेक्ट्रीशियन सेलेक्ट करता हूँ, मैं स्टेट यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। डिस्ट्रिक्ट भी आपको ऐसे सेलेक्ट कर लेना होगा।
बाकी यहाँ पे नेम ऑफ इंस्टीट्यूट, अपने इंस्टीट्यूट का नाम डालना होगा। पासिंग, यहाँ पे पासिंग डेट आपको डालना होगा। उसके बाद सर्टिफिकेट इशू बाई, कौन सा सर्टिफिकेट आपने एन सी वी टी है, एस सी वी टी है, आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। सर्टिफिकेट टाइप आपको यहाँ पे national trade certificate N T C है या फ्रेंड्स एस टी सी है, आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना पड़ेगा जो भी हो। उसके बाद आपको सिंपली ऐड पर क्लिक करना होगा। तो फ्रेंड्स मेरा जो I T I details है वो भी ऐड हो गया। अगर आप कोई और ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आपको सिंपली यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना होगा। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट जो आपने अपलोड करा है सर डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगा। व्यू पर क्लिक करके यहाँ से चेक भी कर सकते हैं। यहाँ पे सिंपल फ़ोटो आपको अपलोड करना पड़ेगा। फोटोग्राफ का साइज यहाँ पे दे रखा है, आप इसको चेक कर लीजिएगा। बाकी फोटोग्राफ के डिटेल्स यहाँ पे दे रखा है, वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, ये के बी यहाँ पे तीस से सत्तर के बी के बीच में होना चाहिए। और भी यहाँ पे मोबाइल से सेल्फी नहीं लेना चाहिए, इस डिटेल्स आपको यहाँ पे दे रखा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करने के लिए कोई यहाँ पे कंडीशन दे रखा है। जैसे आप सभी को पता होगा इससे पहले रेलवे में जितने भी फॉर्म अप्लाई हुए हैं वहाँ पे नाम और यहाँ पे फ़ोटो इशू डेट लिखा जाता था। उसको देखते हुए मैंने एक फ़ोटो पहले से तैयार करके रखा है, मैं यहाँ पे अपलोड कर दूँगा। सिंपली आप, आपको वो सब अपलोड नहीं करना पड़ेगा। और यहाँ पे दे रखा है डिटेल्स, यहाँ पे ये मेंशन नहीं किया है कि फ़ोटो पे आपका नाम और फ़ोटो इशू डेट होना चाहिए। और यहाँ पे सिग्नेचर आपको देखने को मिल जाएगा, सिग्नेचर आपको अपलोड करना पड़ेगा। बाकी मैं फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करके आगे दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने अपना फ़ोटो अपलोड कर लिया, मैंने अपना सिग्नेचर भी यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। अगर चाहें तो आप सिग्नेचर को छोटा बड़ा यहाँ से कर सकते हैं। ये करने के बाद आपको सिंपली ये सही के निशान पर टिक करना होगा और अपना आपका सिग्नेचर भी अपलोड हो जाएगा। बाकी यहाँ पर डिटेल्स आप देख पाएंगे। उसके बाद सिंपली आपको अपलोड एंड सेव पर क्लिक करना होगा। अपलोड सेव हो गया। उसके बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देना होगा। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आप अगले पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको अपना डिटेल्स देखिए, यहाँ पे आपका फ़ोटो भी अपडेट हो गया। आपको अपना यहाँ पे सबसे पहले सेलेक्ट एग्ज़ाम ट्रेड आपको देखने को मिल जाएगा। इलेक्ट्रीशियन मैंने सेलेक्ट किया था। उसके बाद यहाँ पे click here to change RRB zone, आप चाहें तो आरआरबी जोन यहाँ से क्लिक करके अभी चेंज भी कर सकते हैं। बाकी मुझे नहीं करना है तो मैं सिंपली इसको बैक करूँगा। ये वो तेरे एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा, चेक कर लूँगा। यहाँ पे मैं अपना प्लेस डालूंगा, उसके बाद सिग्नेचर मुझे देखने को मिल जाएगा। उसके बाद प्रीव्यू एप्लीकेशन पर मैं क्लिक कर दूंगा। उसके बाद जो मेरा एप्लीकेशन है यहाँ पे प्रीव्यू होकर आ गया, मैं इसको चेक कर लूँगा। उसके बाद मैं इस बॉक्स को, अगर आप कुछ सही करना चाहते हैं तो इस बॉक्स को चेक करके एडिट करेंगे। अब आपका सब सही है तो सबमिट पर आपको क्लिक कर देना होगा। सबमिट पर क्लिक करते हैं यहाँ पे आपका आप करेक्शन नहीं हो पाएगा और आपको फाइनल सबमिट पर आपको क्लिक कर देना होगा। इसे क्लिक करेंगे कुछ देर प्रोसेस होगा। प्रोसेस होने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन होकर आ जाएगा और यहाँ पे व्यू एंड मॉडिफाई एप्लीकेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। मैं इसको चेक करूँगा मॉडिफाई हो रहा है कि नहीं हो रहा है। मैं देखिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ।
और यहाँ पे पेमेंट स्टेटस पेंडिंग दिखा रहा है और ऑनलाइन एप्लीकेशन में बाकी डिटेल्स कुछ ऐसा देखने का आपको मिल जाएगा। आपने इस पोस्ट के लिए अप्लाई किया था। चलिए मैं आगे करता हूँ इसको, मैं एप्लीकेशन पे करता हूँ, पे पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद आप इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद बाकी डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे। और सिंपली आपको आपका मोबाइल नंबर, ये ईमेल आईडी सब देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको पे नाउ पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप पे नाउ पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन होकर आ जाएगा जैसे आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे। और तो फ्रेंड जैसे मैंने यहाँ पे पेमेंट के लिए क्लिक किया तो मेरा जो आईडी है लॉग आउट हो गया। अभी अभी ये सर्वर ओपन हुआ जिसकी वजह से दिक्कत हो रहा है। और अब मैं लॉगिन करने की कोशिश कर रहा हूँ, लॉगिन तो नहीं हो रहा क्योंकि अपना मोबाइल नंबर और ये कैप्चा नहीं आ रहा है, और तो मैं यहाँ पे कैप्चा नहीं फिल कर पा रहा हूँ और लॉगिन नहीं कर पा रहा हूँ। और सारी वीडियो बन चुका है, पेमेंट बस करना है। पेमेंट के लिए कोई आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए। पेमेंट करने में आप आसानी से पेपर क्लिक करके पेमेंट कर पाएंगे। पेमेंट के बहुत सारे ऑप्शन हैं, आपको पता चल जाएगा। जैसे पेमेंट पर क्लिक करेंगे, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और यूपीआई का भी ऑप्शन आएगा, यूपीआई से भी कर पाएंगे। यूपीआई का स्क्रीन जो क्यूआर कोड आएगा, अगर क्यूआर कोड का ऑप्शन दे रहा है, क्यूआर कोड को स्कैन करके और क्यूआर कोड को स्क्रीनशॉट लेकर फिर आप पेमेंट कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं आईडी लॉगिन नहीं कर पा रहा हूँ। अब आसानी से आप पेमेंट कर सकते हैं, पेमेंट के लिए कोई दिक्कत नहीं हो रहा। तो यही बताता आपको इस वीडियो में। वीडियो के समय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।